आज में आपके साथ एड्मिन्टन की जो जो मार्किट है आउसिंग मार्किट है उसके बारे में कुछ बातें शेयर करना चाह रहा था तो यह नहीं लिस्टिंग हुई है वो टू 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 नाइटी सेवन हुई है जब के सूल्ड हुआ है नाइटी सेख्स और ओल एवरेज का मतलब है कि छोटे बड़े गर सब मिला के उसकी जो एवरेज प्राइज है वो जो जो एड्मिन्टन की 370,000 है अगर हम इसको डिस्टिबूट करें हर सिंगल फैमिली जो है इसकी एवरेज प्राइज 452,000 के गवर करीब है सेमी डिटेज जिसको हम डूपलेक्स भी कह सकते हैं वो 355,000 है रो हाउसिंग टाउन हाउस जो होते हैं वो 248,000 के करीब है और अपार्टमेंट या कॉंडो या लोराइज जो होते हैं वो 118,000 के करीब आप समझें यह जो है यह प्राइजी जो है एड्मिन्टन के गरों की है जो अगर हम कंपेर करें केनेडा के दूसरे सूबों से या प्राविंस से तो यहां प्राइज प्राइजिंग बहुत अच्छी है और यहां की मार्किट में ज्यादा उतार चड़ाओं नहीं आ रहा जिस तरह टोरेंटों बीसी में हो रहा है मॉर्गेज रेट हाई होने क कि वजह से लोगों की जो पावर है गर खरीदने की उसमें तो जरूर असर पढ़ा है सब जगा और अभी आज देख मैंने देखा न्यूज में थे कि जो इंडीड जो जॉब सर्च की जो वेबसाइड है उन्होंने लिखा था कि के जो हैं उन्टायों से बहुत सादा लोग जो हैं एलबर्टा के अंदर जॉब सर्च के लिए देख रहे हैं कि यहां पर अफोर्डिबिलिटी अच्छी है बहुत और यहां पर फैमिली इंकम बहुत अच्छी है करीब इंकम है दोग अपनी मॉर्गेज जो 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 जैनी गरों का जो घर रखने का जो खर्चा है वो 30 परसंट के करीब अपनी इंकम का ग्रॉस इंकम का ख़च करते हैं जबके ऑंटारियों के अंदर लोग सेवंटी एट परसंट अपनी मॉर्गेज को मैंटेन करने के लिए ख़च करते हैं दूसरी सबसे बड़ी बात है कि पूरे कैनिडा की जो ग्रोफ रेट एक्सपेक्ट मार्केर के बारे में को भी मौर्मा करनी हो तो मैं आपकोई कि हरक सकता हो मैं मैंक्सवैidos के साहथ है शुकरी